हेलो नमस्कार जी, भाई दूज 2023 आज भाई दूज पर भूलकर भी ना करें ये गलतियां, इन तरीकों से लगाएं भाई को तिलक, जाने शुभ मुहूर्त, पूरी जानकारी जानते हैं गुरुजी से।
राम राम दर्शकों, भाई दूज 2023 हिंदू धर्म में भाई दूज का पर्व बेहद महत्वपूर्ण माना गया है। ये हर साल कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को मनाया जाता है। बता दें कि ये शुभ दिन दिवाली के दो दिन बाद और गोवर्धन पूजा के एक दिन बाद मनाया जाता है। लेकिन इन बार भाई दूज दिवाली के तीन दिन बाद मनाया जाएगा। ये त्योहार भाई और बहन के बीच प्यार और पवित्र बंधन का प्रतीक है। इस दिन बहनें अपने भाइयों की लंबी उम्र और अच्छे स्वास्थ्य के लिए प्रार्थना करती हैं। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन बहनें अपने भाइयों के माथे पर तिलक लगाती हैं और उनके लिए स्वादिष्ट भोजन बनाती हैं, जबकि भाई उन्हें उपहार देते हैं और उनकी रक्षा करने का अमिट वादा करते हैं। भाई दूज को भैया दूज, भाऊ बीज, भातृ द्वितीया, भाई द्वितीया और भातृ द्वितीया के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन कई बार लोग इस पर्व पर कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं जिसे अशुभ माना जाता है। दरअसल हम तिलक लगाने के सही तरीके की बात कर रहे हैं, तो यहाँ जानिए क्या है भाई दूज का शुभ मुहूर्त और तिलक लगाने का सही तरीका। भाई दूज का शुभ मुहूर्त। पंचांग के अनुसार कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि 14 नवंबर को दोपहर दो बजकर छत्तीस मिनट तक है। इसके पश्चात द्वितीया तिथि शुरू होगी। कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि 14 नवंबर को दो बजकर छत्तीस मिनट से शुरू होकर अगले दिन यानी 15 नवंबर को दोपहर एक बजकर सैंतालीस मिनट तक है। यह पर्व दिन की बेला में मनाया जाता है। अत 14 नवंबर को दोपहर के समय से बहनें अपने भाई के माथे पर टीका लगा सकती हैं और कलावा बांध सकती हैं। कुल मिलाकर कहें तो सुविधा अनुसार 14 नवंबर से लेकर 15 नवंबर को दोपहर शून्य एक बजकर सैंतालीस मिनट तक भाई दूज मना सकते हैं। भाई दूज पर ऐसे लगाएं तिलक। भाई के माथे पर तिलक लगाते समय उसका मुख उत्तर या उत्तर पश्चिम दिशा की ओर होना चाहिए, जबकि बहन का मुख उत्तर पूर्व या पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए। भाई दूज की पूजा करते समय भाई को लकड़ी की चौकी पर बिठाना चाहिए, न कुर्सी पर बिठाना चाहिए, न ही खड़े होने के दौरान तिलक करना चाहिए। टीका करने के बाद भाई की कलाई पर मौली धागा अवश्य बांधना चाहिए और आरती करनी चाहिए। भाई दूज के दौरान शुभ मुहूर्त के अनुसार ही तिलक करना शुभ माना गया है। बहनों को अपने भाई के माथे पर टीका लगाने से पहले कोई भी उपहार स्वीकार नहीं करना चाहिए। भाई दूज के दौरान सात्विक भोजन करना चाहिए। भाई दूज के दौरान मांसाहार से बचना चाहिए। इस दिन भाई बहनों को कोशिश करनी चाहिए कि लड़ाई झगड़ा न करें, क्योंकि ये एक शुभ अवसर है।